नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध होगा, ये ऑफ कोर्स मैं नहीं कह रहा, ये हाल ही में यूएस इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट ने कहा है। Now again, ये कोई प्राइवेट कंपनी की रिपोर्ट नहीं है, ये कोई गुमनाम थिंक टैंक की रिपोर्ट नहीं है। इस रिपोर्ट का डायरेक्ट रिलेशन है द गवर्नमेंट ऑफ यूएस से। इसलिए हमने देखा है कि पाकिस्तानी मीडिया इस रिपोर्ट को लेकर काफ़ी नर्वस है। इंटरेस्टिंगली मैं ये देख रहा हूँ कि इंडिया में इस रिपोर्ट को हम डिस्कस कर नहीं रहे इतना। पाकिस्तान में आप अगर देखो तो इस पर काफ़ी आर्टिकल है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख पाओगे, ये डॉन पाकिस्तान का न्यूज़ आउटलेट है, India Pakistan may stumble into large scale war. Again हम यहाँ पे कोई छोटी मोटी फायरिंग की बात नहीं कर रहे, we are talking about an all out war. और आगे लिखा है कि ये वार्निंग मिली है यूएस इंटेलिजेंस की रिपोर्ट से। और इंडिया में भी कुछ मैगजीन्स हैं, फॉर एग्जांपल फ्रंट लाइन, उन्होंने कवर किया है कि यूएस इंटेलिजेंस की जो रिपोर्ट है, इन्होंने चेतावनी दी है कि बहुत जल्द एक लार्ज स्केल वॉर हो सकती है भारत और पाकिस्तान के बीच में। ना बहुत जल्द का मतलब क्या होता है, कितना टाइम लगेगा, एक साल दो साल। इन्होंने फॉरकास्टिंग करी है आने वाले पाँच साल की, 2025 तक, 25 के अंत तक ये मान के चल रहे हैं कि पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है कि भारत पाकिस्तान के बीच में आपको वॉर देखने को मिल सकती है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है कि ये रिपोर्ट तैयार करता कौन है, रिपोर्ट का नाम क्या है, उसके अलावा क्या ये रिपोर्ट हर साल आती है, और फाइनली इस रिपोर्ट की जो आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंस है ये कितनी है, क्या लोग इस रिपोर्ट को सीरियसली लेते हैं। तो देखिए इसका आंसर है हाँ बिल्कुल, काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट। अभी आपको वेबसाइट पर दिखा दूंगा ये रिपोर्ट। और आ, ये हर चार साल में एक बार, बहुत ही लंबे समय के बाद, थॉरो डिटेल्ड रिसर्च के बाद यूएस गवर्नमेंट पब्लिश करती है ये रिपोर्ट। और ये पब्लिश की जाती है यूएस गवर्नमेंट की नेशनल इंटेलिजेंस काउंसिल द्वारा। और ये रिलीज भी करते हैं ये यूएसए की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में। और आपके लिए ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आखिरी बार जब ये रिपोर्ट रिलीज़ करी गई थी उस वक्त बराक ओबामा थे यूएसए के प्रेसिडेंट। हम 2016-17 के आसपास के टाइम की बात कर रहे हैं। उस वक्त जो ये रिपोर्ट थी इसमें यह लिखा हुआ था कि भविष्य में एक पेंडेमिक आ सकता है और बहुत ही लार्ज स्केल पर इकोनॉमिक डिसरप्शन होगी और उसका नतीजा पूरी दुनिया भुगतेगी। नाउ क्या इनकी जो प्रेडिक्शन थी पेंडेमिक को लेकर, इकोनॉमिक फॉलआउट को लेकर, क्या इनकी प्रेडिक्शन सही थी नहीं थी, ये मैं आपकी जजमेंट पर छोड़ दूंगा। नाउ ये मेन वेबसाइट है ग्लोबल ट्रेंड्स की। uh, ये वैसे ओवरऑल मैं ये कहूँगा इनका ट्रैक रिकॉर्ड फ्लॉलेस है। मैं सिंपली यही कहूँगा यूएस गवर्नमेंट का ये डिपार्टमेंट कैसे सब कुछ प्रॉपरली प्रेडिक्ट कर देता है, नो वन रियली नोज, मगर 2040 तक की भी इनकी प्रेडिक्शन है। इस पर कभी फिर से बात करेंगे क्योंकि इसमें बहुत कॉम्प्लेक्स इन्होंने आइडिया शेयर किए हैं, सन डिमिंग की भी बात की गई है, तो अभी इस वीडियो में वो सब डिस्कस करूंगा तो it will become very complex. India Pakistan की अगर हम बात करें तो इसके बारे में इन्होंने जानकारी दी है अपने साउथ एशिया Five year regional outlook report के अंडर। यहाँ पे आप देखोगे ये इनका एक सेक्शन होता है फाइव ईयर रीजनल आउटलुक्स, और यहाँ पे आप अगर क्लिक करोगे साउथ एशिया पर, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान दोनों साउथ एशिया के पार्ट है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी ये रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट पे बातें बहुत सारी लिखी हैं कि भविष्य में साउथ एशिया में बहुत सारी अस्थिरता आएगी, कई बार हम वॉर होते हुए देखेंगे यहाँ पर। मगर प्राइमरली ये लोग ऑलमोस्ट पिन पॉइंट एक्यूरेसी से यहाँ पर ये क्लेम कर रहे हैं कि India and Pakistan may stumble into large scale war. और रीज़न क्या होगा? रीज़न देखो काफ़ी हद तक इनका बिलीवेबल है, हम मान सकते हैं कि ये पॉसिबिलिटी है, ये हो सकता है। ये लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि पॉसिबिलिटी है कि आने वाले पाँच साल में भारत पे होगा एक बहुत ही बड़ा आतंकवादी हमला। उस आतंकवादी हमले के रिस्पॉन्स में इंडियन गवर्नमेंट कंपेल्ड हो जाएगी कि रिटेलिएशन करनी है। अब कंपेल्ड क्यों हो जाएगी? बालाकोट में हमने स्ट्राइक्स करी जब पुलवामा हमला हुआ, हमने एक एग्जाम्पल सेट कर दिया, एक हमने बना दिया लेवल कि कल को अगर कोई भी इस टाइप का टेररिस्ट अटैक होता है हमारे देश पर तो हम रिटेलिएशन करेंगे। तो कोई बड़ी बात नहीं है कि कल को हमारी किसी सिटी में कहीं पर भी, इवन इन जम्मू कश्मीर कहीं पर भी एक टेरर अटैक होता है जिसका लिंक हमको मिलता है पाकिस्तान के किसी टेरर आउटफिट से, किसी टेरर ग्रुप से, तो इंडियन गवर्नमेंट प्रेशर में आ जाएगी कि हमें कुछ करना होगा, फिर से बॉम्बिंग करनी होगी। और फिर आगे डालते हैं कि फिर उसके बाद हो सकती है मिसकैलकुलेशन। मिसकैलकुलेशन कैसे होती है? हमने पाकिस्तान की फिर से कहीं पे बॉम्बिंग कर दी, पाकिस्तान ने रिटेलिएशन में अपने जहाज फिर से भेजे। लास्ट टाइम तो हमने ये देखा कि जब इंडिया ने ऑलमोस्ट ओपन धमकी दे दी थी कि अगर आप अभिनंदन को वापस नहीं करेंगे तो हम मिसाइल लॉन्च करना स्टार्ट कर देंगे, तब पाकिस्तान झुक गया। अब कल को अगर मान लीजिए पाकिस्तान का पायलट हम कैप्चर कर लेते हैं और पाकिस्तान धमकियां देता है कि हमारा पायलट रिलीज़ करो, नहीं तो हम आप पे मिसाइल दाग देंगे, हम पायलट रिलीज़ नहीं करते, और उसके बाद एस्केलेशन बढ़ती रहती है, फायरिंग बढ़ती रहती है और एक लार्ज स्केल वॉर यहाँ पे हो सकती है। हालांकि इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस रिपोर्ट में इन्होंने न्यूक्लियर वॉर की बात नहीं करी। ये लोग नहीं मानते कि दोनों देशों की जो गवर्नमेंट्स हैं वो इतनी बेवकूफ़ है कि न्यूक्लियर वेपन्स यहाँ पर यूज़ करना स्टार्ट कर दे, मगर ये मानते हैं कि डेफिनेटली बॉर्डर ओपन हो सकती है और लार्ज स्केल वॉर कई दिनों तक, कई सोल्जर सेक्रीफाइस दे रहे हैं, ऐसी स्थिति काफ़ी हद तक हो सकती है। और आगे ये बहुत ज़्यादा खराब भविष्यवाणी ये करते हैं कि एक फुल स्केल वॉर ये ऐसा डैमेज इन्फ्लिक्ट करेगी कि ये रीजन इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, जो इसके नतीजे हैं, ये भुगतता रहेगा कई सालों तक। और साथ ही साथ ये लोग ये भी ऐड करते हैं कि इनके हिसाब से एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि 2025 तक इंडिया चाइना की भी एक वॉर हो सकती है। ऑलरेडी हम एक आप कह सकते हैं स्मॉल स्केल कॉन्फ्रंटेशन देख चुके हैं, गलवान वैली में जो हुआ पूरी दुनिया ने यहाँ पर देखा। कोई बड़ी बात नहीं है कि ऐसा फिर से हो सकता है भविष्य में। हालांकि इन्होंने इंडिया चाइना वॉर की जो पॉसिबिलिटी है ये काफ़ी कम बताई है compare to a India Pakistan war. और India Pakistan War को लेकर ये इतने ज़्यादा कन्विंस्ड इसलिए लग रहे हैं क्योंकि रीजंस बहुत सारे हैं वॉर करने के।
अभी के लिए इस रीजन में सबसे ज़्यादा डेलिकेट, सबसे ज़्यादा नाजुक इशू है अफगानिस्तान के साथ क्या होता है। अगर जो बाइडन अभी भी अफगानिस्तान को बस छोड़ देते हैं तालिबान के हाथ में और यहाँ पे तालिबान कब्जा कर लेता है और पाकिस्तान की तालिबान के साथ बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है और यहाँ पे लोग क्रिएट करना स्टार्ट कर देते हैं बहुत सारे मुजाहिदीन जो फिर यहाँ पे आतंकवाद फैलाते हैं इन कश्मीर या फिर बाकी जो इंडियन रीजन है यहाँ पर, ये काफ़ी हद तक एक पॉसिबिलिटी है। ऐसे सिनेरियो में इंडिया को रिटेलिएट करना होगा। तो यूएस ये भी मानता है कि अफगानिस्तान में क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पर क्या अफगानिस्तान सरकार बनी रहती है, क्या तालिबान टेक ओवर कर लेता है, इसका भी एक बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट होगा ऑन साउथ एशिया। फिर एक और बात ये यहाँ पर करते हैं पानी को लेकर। मेरा ये मानना है कि पानी बिल्कुल एक ऐसा टॉपिक है जिसको लेकर आने वाले दस साल में एक वॉर तो काफ़ी हद तक हो सकती है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, और ये रिपोर्ट भी यहाँ पर एग्री करती है इस बात से। इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि हाल ही में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने यह कहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक पाकिस्तान फेस करेगा absolute water scarcity. Absolute water scarcity जब तक एक पॉपुलेशन फेस नहीं करती उनको पता नहीं होता कि इन शब्दों का मतलब क्या है। जैसे पेंडेमिक शब्द आज से पाँच साल पहले आप सुनते हैं तो आप कहते हैं अच्छा डिक्शनरी एक वर्ड है। आज के समय आप जब पेंडेमिक सुनते हैं तो आपके माइंड में अलग इमेजेस आती हैं। Water scarcity, absolute water scarcity Pakistan face कर सकता है दो हज़ार पच्चीस तक, और इसका रीज़न ये नहीं है कि इंडिया डैम्स बना रहा है, इंडस वाटर ट्रीटी को फॉलो नहीं कर रहा। रीज़न यहाँ पर ये बता रहे हैं कि कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस यहाँ पे बहुत पुअर हैं। पाकिस्तान ने अपने देश में कोई प्रॉपर डैम्स बनाई नहीं है, यहाँ पे बारिश का पानी हार्वेस्ट नहीं करते। फिर ओवरऑल हम देख रहे हैं कि धरती का जो टेम्परेचर है ये भी बढ़ रहा है, तो थोड़े बहुत जो यहाँ पे तालाब होते थे, जो लेक्स थी, ऑलरेडी जो रिवर्स थी, वहाँ पर भी पानी कम होगा। तो जो इनकी ये फ्रस्ट्रेशन है, मास फ्रस्ट्रेशन होगी। देखो एक बड़ी आबादी को जब पानी ना मिले, आप मान लीजिए उस रीजन में वॉर होना ऑलमोस्ट तय ही है। तो यहाँ पर ये मान के चल रहे हैं कि पानी की कमी हो सकती है पाकिस्तान में, और ऐसे सिनेरियो में पाकिस्तान की गवर्नमेंट ऑलमोस्ट ध्यान भटकाने के लिए वॉर भी स्टार्ट कर सकती है विद इंडिया। नाउ यहाँ पे मैं क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगा कि आपके हिसाब से जो यहाँ पर प्रेडिक्शंस करी है USA Report ने, अगर हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो तो दोनों कंट्रीज़ को क्या स्टेप्स लेने चाहिए ताकि आने वाले पाँच से लेकर दस साल में रीजन में पीस कायम हो? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। इसी नोट के साथ ये है इस वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.